बुधवार दोपहर इंदौर पुलिस रविंद्र नाट्यगृह में बैठकर अपराध की समीक्षा कर रही थी और ठीक उसी समय अन्नपूर्णा थाना क्षेत्र के उषा नगर स्थित गौरी केसर अपार्टमेंट के पेंट हाउस में 6 हथियारबंद बदमाशों ने घर की महिलाओं को हाथ पैर मुंह बांधकर बंधक बनाकर छोटे बच्चों को गन पॉइंट पर लेकर डकैती की वारदात को अंजाम दे दिया। यहां घुसे बदमाश घर में रखे 40,000 नगद और 15 तोला से अधिक सोना के जेवरात लूट कर ले गए। डकैती की वारदात कपड़ा व्यवसायी लोकेश चोपड़ा और उनके बेटे सीए अंकित चोपड़ा के फ्लैट में हुई है। घटना की जानकारी लगते ही आला पुलिस अधिकारियों सहित 4 थाने का बल मौके पर पहुंच गया। मौके पर पहुंची पुलिस पूरी बिल्डिंग के फ्लैट में रहने वाले लोगों से पूछताछ की, साथ ही कॉलोनी में लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज भी खंगाल रही है। फरियादियों की माने तो जिस तरह के बदमाश वारदात को अंजाम देने पहुंचे थे वह सभी शुद्ध हिंदी बोल रहे थे, जिससे प्रतीत होता है कि वारदात में इंदौर के ही बदमाशों का हाथ है। सभी बदमाश नकाबपोश अवस्था में यहां पहुंचे थे, जिसकी वजह से उनकी पहचान नहीं हो सकी है। सास बहू को बंधक बनाने के साथ ही घर में काम कर रही काम वाली महिला को भी बंधक बनाकर इस वारदात को अंजाम दिया गया। इंदौर से रियाज खान की रिपोर्ट।
ने हमारे घर के अंदर घुस गए। मेरी बहू का फ़ोन आया कि इस तरीके से गन लेके 6 गुंडे 6 बदमाश आए हैं। उन्होंने आते ही गन लगा दी मेरे पोते के सर पे और उनसे पूछा माल का माल बता दो, नहीं तो हम इसको जान से मार देंगे, सबको यहाँ मार देंगे। आते ही उन्होंने सबके हाथ पाँव बांध दिए, मुंह पे टेप लगा दी, सब कुछ करके उनको बाथरूम में बंद कर दिया और जो माल था वो लेके चले।
सर क्या क्या लेकर चले गए हैं?
40 से 50 हज़ार रुपये नकद है, 15 तोला गोल्ड है। बाकी अभी पुलिस को हमने वो लेना है प्रिंट, इसलिए हमने चेक नहीं किया। और भी ज़्यादा कोई नुकसान हुआ होगा वो चेक करने में मालूम पड़ेगा।